दोस्तों, मैं सबसे आम अवैध विदेशी पालतू जानवरों में से शीर्ष दस की एक श्रृंखला बना रहा हूँ जिसे लोग खरीदते रहते हैं। लेकिन उन्हें खरीदना उनके अवैध यातायात को प्रोत्साहित करना और उनकी स्वतंत्रता की कमी का समर्थन करना है। अपने आवास में वे अपने लिए आवश्यक भोजन पाते हैं, वे प्रजनन करते हैं और जीवित रहने के लिए न्यूनतम शर्तें रखते हैं। उनके पास होने का अर्थ है उन्हें उस अवसर से वंचित करना, इसके अलावा उन बीमारियों के संचरण की चपेट में आना जो उन्हें हो सकती हैं। सभी जानवर उस स्थान के पारिस्थितिक संतुलन का हिस्सा हैं जहां वे निवास करते हैं और उनका कब्जा उन्हें अपरिवर्तनीय रूप से विलुप्त होने की ओर ले जा सकता है, जिससे प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र को गंभीर नुकसान हो सकता है। मनुष्य अधिक से अधिक विवेक की कमी के साथ कार्य कर रहा है, बिना यह सोचे कि उसके कार्यों का क्या परिणाम होगा। आज का वीडियो मिनी सुअरों के बारे में है। जॉर्ज क्लूनी की बदौलत मिनी सुअर ट्रेंडी बन गए, जो एक पालतू जानवर के रूप में सबसे पहले प्रसिद्ध थे। इसने दुनिया भर में मिनी सुअरों की बिक्री में वृद्धि की और लोगों को उन्हें अपने घरों में रखने के लिए प्रेरित किया। तब से वे कम विदेशी होते जा रहे हैं। मिनी सुअरों की कानूनी बिक्री के परिणाम स्वरूप व्यावसायिक घोटाले और परित्याग हो गए हैं, क्योंकि इन जानवरों को खरीदते समय लोग यह नहीं जानते हैं कि मिनी सुअर हमेशा मिनी नहीं होंगे। यह सामान्य हो गया है कि जब जानवर का मालिक, जिसे अच्छी तरह से जानकारी नहीं थी और उसने 6 किलो का एक छोटा सुअर खरीदा था, जब वे वयस्क आकार तक पहुंच जाता है और उसका वजन 50 से 100 किलोग्राम के बीच होता है, तो उसे छोड़ने का फैसला करता है। इसके अलावा छोटी नस्लों के लिए उनके आनुवंशिकी के निरंतर संशोधन ने अधिक से अधिक सुअरों को जन्मजात समस्याओं के साथ साथ गंभीर पोषण और विकास संबंधी समस्याओं और यहां तक कि इन जानवरों की मृत्यु को भी उनके विकास को रोकने के लिए उनके विकास के दौरान ठीक से खिलाने के लिए नहीं किया है। यह सही समय है कि हमें उनके बारे में सोचना शुरू कर देना चाहिए, नहीं तो वह दिन आएगा जब यह मिनी सुअर भी दूसरों की तरह विलुप्त हो जाएगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें।